और आज के इस एपिसोड में विप्रो स्टॉक को डिस्कस करूंगा। विप्रो को लेकर के मेरे व्यूज जो हैं वो पॉजिटिव हैं और पॉजिटिव व्यूज इसीलिए हैं क्योंकि इस समय मुझे लगता है कि विप्रो आउट परफॉर्म करते दिखेगा। इसीलिए नहीं कि विप्रो के इंडिविजुअल न्यूज हैं, इसीलिए कि चूंकि ये सेक्टर ही आउट परफॉर्म करते दिख रहा है। और पास्ट 5 डेज में विप्रो में एक कंसोलिडेट के बाद एक रैली होते दिखा और लगभग 5% की तेजी दिखी। और ये तेजी मेनली जो आया है वो पास्ट ट्रेडिंग सेशन के ट्रेंड से आया है। पास्ट ट्रेडिंग सेशन में ही 4.24% की तेजी रही। अब आगे इसके व्यूज क्या हैं, रिसेंट की न्यूज क्या है, सेक्टर क्या कर रहा है, सभी चीजों को आसानी से समझेंगे। प्रीमियम टेलीग्राम फ्री है, उसको ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन कर सकते हैं। निफ्टी जो है वो आउट परफॉर्मिंग है, निफ्टी बैंक देखेंगे तो आउट परफॉर्मिंग है। और IT sector अगर आप देखेंगे तो ऊपर से एक प्रॉफिट बुकिंग आई, लेकिन यहाँ कंसोलिडेट करा, फिर ऑल टाइम हाई के ब्रेकआउट पे है। ये ऑल टाइम हाई है और ऑल टाइम हाई के ब्रेकआउट के बाद का रैली तो you know it very well. और ठीक इसी प्रकार विप्रो भी देखेंगे तो ऊपर के प्राइस से गिरा, थोड़ा यहाँ कंसोलिडेट करा। अब ये स्टॉक जब तक 500 के नीचे नहीं जाए, वीक नहीं है, यहाँ से प्रोबेबिलिटी है अनफिल्ड गैप डाउन जो था इसको फील करते 560 जैसे लेवल्स को हिट करते दिख सकता है। इसके साथ ही पहली एडिटोरियल देखेंगे, Nifty IT stock rallies for the fifth session, mid cap IT stock sign amid easing US recession concern. Recession के कंसर्न खत्म होते दिख रहे हैं। यूएस मार्केट जो है, the US market crucial for Indian IT companies due to the significant revenue they derive from region. Saw the tech heavy index Nasdaq Composite rises over 2% on August 15th, further boosting sentiment in Indian market. US के रिसेशन के कंसर्न खत्म हो रहे हैं, रेट कट की बात हो रही है जो डायरेक्टली IT sector को आउट परफॉर्म करेगी। लास्ट वॉल्यूम भी 1.3 करोड़ का था और रिसेंट के अपडेट में तो कुछ कंपनी ने ईसॉप के थ्रू शेयर अलॉट करे डिस्कस करा था। ये क्लाउड वाला भी, पल्स ऑफ क्लाउड वाला भी न्यूज ऑलरेडी पिछले वीडियो में डिस्कस था। तो मेरे व्यूज काफी स्ट्रांग है और मुझे लगता है लॉन्ग की अपॉर्चुनिटी।